नाम को लेकर उनका ये चश्मा आजका नहीं है नाम को लेकर ये जुम्गोव है ना उनका आजका नहीं है ये दसों को पुराना चश्मा है इन्हें लगता है कि नाम बदल कर देश पर राज कर लेगे गरीब को चारों तरब उनका नाम तो नजर आता है लेकिन उनका काम कहीं नजर नहीं आता है असपतालों में नाम उनके हैं इलाज नहीं है सेक्षण ही सहुता है नाम लतक रहे है सडकों हो पार्ग हो उनका नाम गरीब कल्ल्यार की योजनाओं पर उनका नाम खेल पूरसकारों पर उनका नाम एरपोर्ट पर उनका नाम मीजियम पर उनका नाम अपने नाम से योजनाई चलाई और फिर उन योजनाओं में हजारों करोड के बश्टाचार की समाज के अंतिम छोर पर खड़ा व्यक्ति काम होते देखना चाहता था लेकिन उसे मिला क्या सिर्फ सिर्फ परिवार का नाम अध्यक्ष महद्वाई कौगिरस की पहचान से जुड़ी कोई चीज उनकी अपनी नहीं कोई चीज उनकी अपनी नहीं चुनाव चिन से लेकर विचारों तक सब कुछ कौंग्रेस अपना होने का दावा करती है वो किसी और से लिया हुआ है आदरिया दग्जी अपनी कमियों को ढखने के लिए चुनाव चिन और विचारों को भी चुरा लिया फिर भी जो बदला हुए है उसमें पार्टी का धमंड ही दिखता है ये भी दिखता है कि 2014 से वो किस तरह डिनायल के मोड में है पार्टी के संस्थापक कौन ए ओ हुम एक विदेशी थे जिनोंने पार्टी बनाई आप जानते हैं 1920 में भारत के स्वतंतता संगराम को एक नई उर्जा मिली 1920 में गनाया द्वज मिला और देश्ट ने उस दज को अपना लिया तो रातो रात कॉंग्रेस ने उस द्वज की तांकत देख करके उसे भी छिल लिया और प्रतीक को देखा कि ये गाड़ी चलाने के लिए ठीक रहेगा 1920 से खेल चल रहा है और उनको लगा कि तिरंगा जंडा देखेंगे तो लोग देखेंगे उनकी पात हो रही है ये उन्हों रहे खेल किया बोटरों को भुलाने के लिए गांदी नाम भी हर बार वो भी चुरा लिया कौंगेस के चुलाब चुना देखेंगे दो बेल गाए बचड़ा और फिर हाथ का पंज्या ये सारे उनके कारणा में उनकी हर प्रकार की मनोवृत्ती का प्रतिवीम्ब करता है उसको प्रगड करते है और ये साब दिखाता है कि सब कोच एक परिवार के हाथों में सब केंद्रित हो चुका है आजए अज़े देखें ये इंडिया गड़बंदन नहीं है ये इंडिया गड़बंदन नहीं है एक गमंडिया गड़बंदन है ये इंडिया गड़बंदन नहीं है गमंडिया गड़बंदन है और इसकी बारात में हर कोई दुला बनना चाहता है सबको प्रधान मंद्री बनना है आदे नियद्धे जी इस गड़ बंदने ये भी नहीं सोचा है कि किस राज्य में आपके साथ आप किसके साथ कहां पहुँचे हैं पस्चिम बंगाल में आप TMC और Communist Party के खिलाफ है और दिल्ली में एक साथ है और अधिर बाबो 1991 अधिर बाबो 1991 पस्चिम मंगाल बितान सबा का चुनाव इनी Communist Party ने अधिर बाबो साथ क्या वहवार किया था वह आज भी इतिहास में दर्ज है बाहर थे तो अपना लेबल बदल सकते हैं लेकिन पुराने पापों का क्या होगा यह आए पाप आपको लेके डुबेंगे आप जनता जनारदन से यह पाप कैसे छिपा पाओगे आप नहीं छिपा सकते हो और इनको आज जो हालत इसले मैं कहना चाहता हूँ अभी हालत ऐसे हैं अभी हालत ऐसे हैं इसलिए हाथों में हाथ अभी हालत ऐसे हैं इसलिए हाथों में हाथ जहां हाला तो बदले जहां हाला तो बदले फिर छुरियां भी निकलेगी आज एंडिया देख जी ये गमंडिया गटबंदन देश में परिवारबाद की राजलित्री को आज सबसे बड़ा प्रतिम है देश के स्वाधिनता से रानियों ने हमारे समिधान निर्माताओं ने हमेशा परिवारबादी राजलित्री का विरोध किया था मातमा गांदी सरदार बल्लबाई पटे बाबा साब आम लेड़कर डॉक्टर राजेंदर प्रशाद मौलाना अजात गोपिनाज बोर्डली लोकना एक जैप्रकास डॉक्टर लोईया आप जितले में नाम देखेंगे सब ने परिवारबाद की खुल कर आलोचना की है क्योंकि परिवारबाद का नुक्षान देश के सामान्य नागरिक को उठाना पड़ा है परिवारबाद सामान्य नागरिक के उसके हकों उसके अधिकारों से बंचित है इसलिए इन विभूतियों ने हमेशा इस देश पर बात जोड़ दिया था कि देश को परिवार नाम और पैसे पर आधारी व्यवस्ता से हटना ही होगा लेकिन कॉंग्रेस को हमेशा ये बात पसंद नहीं आई हादनिय अद्धिक जी हमने हमेशा परिवार बात का विरोध करने वालों का हमने बराबर देखा है कि उसके प्रतिम की कैसी नफरत की भावते कॉंग्रेस को परिवारवाद पसंद है कॉंग्रेस को दरबारवाद पसंद है जहां बड़े लोग उनकी बेटे बेटिया भी बड़े बत्मदों पर काबीज हो जो परिवार से बाहर है उनके लिए भी यही है कि जब तक आप इस मैठिल में दरबारी नहीं वनोगे तो आपका भी कोई भविश नहीं है यही उनकी कारिशा ली रही है इस दरबार सिस्टम ने कई विकेट लिए कितनों का हक मारा है इन लोगों ने बाबा साब आम बेड़ कर कॉंग्रेस ने जी जान लगा कर दो बार उनको हरवाया कॉंग्रेस के लोग बाबा साब आम बेड़ करके कपड़ों का मजाग उडाते थे यह वो लोग है बाबु जग्जिविन राम उन्होंने इमर्जंसी पर सवाल उठाए तो बाबु जग्जिव बाबु को भी उन्होंने नहीं छोड़ा उनको प्रदाडित किया मुरार्जिवाई देशाई चरन सिंग चंद्रसे कर जी अब कितने ही नाम लीजिए दर्बारबाद के कारण देश के महान लोगों के अधिकारों को इन्होंने हमेशा हमेशा के लिए तबाह कर दिया यहां तक कि जो दर्बारी नहीं थे जो दर्बारबाद से जुड़े नहीं थे उनके पॉर्ट्रेट तक पार्लामेंट में लगाने से इनको जिजख होती थी 1990 में उनके प्रोट्रेट सेंट्रल हॉल में तब लगी जब बीजेपी समढ़ थी गैर कॉंग्रेसी सरकार सामने आई लोईया जी की पॉर्ट्रेट भी संसद में तब लगी जब 1991 में गैर कॉंग्रेस सरकार बनी नेता जी की पॉर्ट्रेट 1978 में सेंट्रल हॉल में लगाई जब जन्ता पार्टी की सरकार थी लाल बादुर सास्त्री और चरण सी उनका पॉर्ट्रेट भी 1993 में गैर परिवार की सरकार में लगा सरदार प्रट्रेट के योगदान को भी कॉंग्रेस ने हमेशा नकारा सरदार साब को समर्पित विश्वगी सबसे उची स्टेट्य अप्लिटी प्रतिमा बनाने का गवरों भी हमें प्राप्त हुआ हमारी सरकार ने दिल्ली में पीएम मुजियम बनाया सारे पुर्व प्रदान मंत्रियों को सम्मान दिया पीएम मुजियम दाल और पार्टी से उपर उठकर सभी प्रदान मंत्रियों को समर्पित है उनको ये भी नहीं पत्रा है, क्योंकि उनके परिवार के बाहर का कोई भी प्रदान मंत्री बढा हो, वो उनको मंजूर नहीं है, वो उनको स्विकार नहीं है आधनिय दग्जी आधनिय दग्जी, बहुत बार कुछ बुरा बोलने की इरादे से भी, जब कोशिश होती है, तो कुछने कुछ सच भी निकल जाता है